हेलो फ्रेंड्स, जावा प्रोग्रामिंग में ऑपरेटर प्रीसिडेंस टॉपिक में आज हमारा लेक्चर नंबर सेकंड है और आज के इस लेक्चर में हमें एक एग्जाम्पल को क्या करना था, सॉल्व करना था, जो कि हमने आपको लास्ट लेक्चर में दिया था। और अरिथमेटिक ऑपरेटर का ही ये एग्जाम्पल है यहाँ पर, और इसको सॉल्व करने का तरीका हमने आपको लास्ट लेक्चर में एक्सप्लेन कर दिया था। और यदि फिर भी आपको यहाँ पर इसे सॉल्व करना है तो चलिए ठीक है, हम इसे क्या करते हैं, सॉल्व करके देखते हैं यहाँ पर। आ, तो जो हमारा प्रोग्राम है उस प्रोग्राम को हमने कॉपी कर लिया, यहाँ पर क्या करा हमने उसको पेस्ट करा, तो कुछ ये आपका क्या है, एग्जाम्पल है। तो ठीक है, डन। अब क्या करते हैं, हम इसे सॉल्व करना चालू करते हैं। तो देखो जो हमने रूल बताया था आपको, सबसे पहले क्या सॉल्व होगा यहाँ पर, ये वाले ऑपरेटर, फिर क्या सॉल्व होंगे, ये वाले ऑपरेटर। तो जब आपने जैसे इसे सॉल्व करना चालू करा, z इक्वल टू लिखकर, तो यहाँ पर x की वैल्यू कितनी चल रही है, 15, ठीक है, 15 इज डिवाइड बाय 2 कितना होगा, 7, इतना क्लियर है, प्लस अब y की वैल्यू कितनी चल रही है यहाँ पर, 5, तो आपने 5 का 5 एज it is लिख दिया, minus three plus 10 divide by 3 कितना होने वाला है, 3, ठीक, इतना क्लियर है। 10 डिवाइड बाई 3 कितना होने वाला है, 3, और 3 का फिर मल्टीप्लाई, देखो 3 हो गया, 3 मल्टीप्लाई बाई 5 मॉडुलस 22 और प्लस 4, आपका ये एक्सप्रेशन है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर हम इसे क्या करते हैं, सॉल्व करते हैं, 7 plus 5 minus 3 plus 3 multiply by 5 कितना हो गया, 15, और 15 मॉडुलस 22, तो 15 का मॉडुलस 22 कितना आने वाला है यहाँ पर, 15 ही आने वाला है, तो आपका कितना आ गया यहाँ पर, 15 आ गया, प्लस 4। अब जो आपका ये नंबर बचा है इसको क्या करना आपको ऐड करना, तो 7 और 5 कितना हो गया, 12, 12 में से आपने क्या करा, यहाँ पर 3 माइनस करा तो कितना हो गया, 9, और 9 और 15 24 और 4 कितना आउटपुट आना चाहिए आपका, 28 आउटपुट आना चाहिए। तो चलिए हम चेक करते हैं कि यार जो हमारा एग्जाम्पल है इसका आउटपुट यहाँ पर 28 आकर डिस्प्ले हो रहा है या फिर नहीं हो रहा है। तो एग्जाम्पल नंबर 4 को हमने कंपाइल कर लिया था, अब हमने क्या करा, रन करा, तो यहाँ पर 28 आउटपुट आकर क्या हो गया, डिस्प्ले हो गया। तो अभी आपको अरिथमेटिक ऑपरेटर को मिक्स करके कैसे यूज करना है उसकी वर्किंग है ना, उसमें किन ऑपरेटर की प्रेसिडेंस हायर है और किन की लोअर प्रेसिडेंस है, ये आपको कंसेप्ट क्लियर हो जाना चाहिए। एग्जाम्पल नंबर 5 की हम यदि बात करते हैं तो एक काम करते हैं हम इसमें अब अरिथमेटिक ऑपरेटर के साथ साथ यहाँ पर एक और ऑपरेटर क्या करने वाले हैं, मिक्स करने वाले हैं। सपोज आपने क्या करा, इंटीजर टाइप एक्स से इक्वल टू लिखा आपने यहाँ पर 5, और फिर आपने करा इंटीजर टाइप Y equal to plus plus x plus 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 x multiply x minus minus divide plus plus x. तो यार इस कंडीशन में इस प्रोग्राम का आउटपुट क्या कर डिस्प्ले होना चाहिए, आपको क्या करना है, यहाँ पर सॉल्व करना है। तो चलिए ठीक है, हम इसे सॉल्व करने की कोशिश करते हैं जो हमारा ये प्रोग्राम चल रहा है यहाँ पर। तो देखो यहाँ पर आपने अब दो टाइप के ऑपरेटर आपने क्या करें यहाँ पर मिक्स करे, एक तो इंक्रीमेंट डिक्रीमेंट ऑपरेटर और दूसरा कौन सा ऑपरेटर चल रहा है आपका, ये अरिथमेटिक ऑपरेटर। तो देखो यहाँ पर रूल को याद रखना है कि जब भी ये दोनों ऑपरेटर मिक्स होते हैं तो हायर प्रायोरिटी किसकी होती है यहाँ पर, इंक्रीमेंट डिक्रीमेंट ऑपरेटर की, फिर उसके बाद किसकी होती है यहाँ पर अरिथमेटिक ऑपरेटर की, आपका क्या होता है, प्रीसिडेंस होता है। तो जो हमारा एक्सप्रेशन था उसको क्या कर लिया हमने यहाँ पर यूज करा, ठीक है डन, ये आपका एक्सप्रेशन है यहाँ पर। अब इसे क्या करना है, हमें यहाँ पर सॉल्व करना, तो ठीक है हम यहाँ पर सॉल्व करते हैं इसे। आ, तो देखिए यहाँ पर कि यार सबसे पहले आपको क्या सॉल्व करना है यहाँ पर, arithmetic operator, sorry increment decrement operator. तो आपकी वैल्यू कितनी चल रही है एक्स की, फाइव, तो फाइव से कितना हो गया यहाँ पर सिक्स प्लस सिक्स से कितना हो गया यहाँ पर सेवन मल्टीप्लाई, ठीक है। अब पोस्ट डिक्रीमेंट है इसलिए आपने पढ़ा है यहाँ पर सेवन का सेवन क्या होने वाला, असाइन होने वाला, असाइन होने के बाद कितना हो गया वहां पर सिक्स, और सिक्स से फिर कितना हो गया यहाँ पर ये सेवन। क्लियर इतना, डन। तो आपका ये जो यहाँ पर प्रोग्राम इसे क्या करना है, सॉल्व करते हैं हम इसे। तो देखो आपका अब जो एक्सप्रेशन बचा है यहाँ पर कौन कौन से ऑपरेटर हैं, सिर्फ अरिथमेटिक ऑपरेटर है। तो सिर्फ अरिथमेटिक ऑपरेटर में सबसे पहले क्या सॉल्व होगा आपका मल्टीप्लाई और डिवाइड वाला। तो यहाँ पर कितना हो गया forty nine, six plus forty nine divide by seven, और इससे आप यदि सॉल्व करते हो तो सिक्स प्लस सेवन, ठीक है, और सिक्स प्लस सेवन कितना आ गया यहाँ पर थर्टीन। तो मतलब ये हुआ कि इस प्रोग्राम का आउटपुट कितना आना चाहिए आपका, थर्टीन आकर डिस्प्ले होना चाहिए। तो एग्जाम्पल नंबर फाइव को क्या करते हैं हम यहाँ पर कंपाइल करते हैं। तो हमने क्या करा, एग्जाम्पल नंबर फाइव को यहाँ पर कंपाइल करा और एग्जाम्पल नंबर फाइव को यहाँ पर रन करा, तो जो हमारा आउटपुट यहाँ पर आ रहा था थर्टीन, वही आउटपुट आकर क्या हो गया वहाँ पर डिस्प्ले हो गया है। तो आपको अब ये यहाँ पर याद रखने वाली बात ये है कि यदि अरिथमेटिक ऑपरेटर और इंक्रीमेंट डिक्रीमेंट ऑपरेटर क्या होते हैं, एक साथ मिक्स होते हैं, तो इस कंडीशन में हायर प्रीसिडेंस किसका होगा, इंक्रीमेंट डिक्रीमेंट ऑपरेटर का, और फिर उसके बाद किसका होगा, अरिथमेटिक ऑपरेटर का, जैसा अपन ने प्रीवियस लेक्चर में रूल पढ़ा था उसके अकॉर्डिंग। एग्जाम्पल नंबर हम यदि सिक्स की बात करते हैं और एग्जाम्पल नंबर सिक्स में यदि सपोज आपने क्या करा, इसे हम क्या करते हैं, कमेंट करते हैं आ, कि यार आपने यहाँ पर एक एग्जाम्पल बनाया कि आपने लिखा x plus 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 x minus minus प्लस मल्टीप्लाई, हाँ चलो हम यहाँ पर माइनस ही का यूज करते हैं, एक्स प्लस प्लस, या फिर सिर्फ अपन ने इतना लिखा यहाँ पर। तो यार इस कंडीशन में इस प्रोग्राम का आउटपुट क्या आना चाहिए, आपको क्या करना है इस बारे में डिस्कस करना है। देखो अब ये फंडा यहाँ पर समझने की कोशिश करना, ठीक है, बहुत अच्छा कंसेप्ट है, इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है कि यार यहाँ पर y की वैल्यू कितनी आकर डिस्प्ले होने वाली है, इस चीज़ को क्या करना है हमें यहाँ पर समझना है। और एक काम करते हैं, x की वैल्यू भी क्या आकर डिस्प्ले होगी हम उसे भी क्या करते हैं यहाँ पर निकालने की कोशिश करते हैं। तो देखो यहाँ पर यदि आपने क्या करा, यूज करा इंक्रीमेंट और डिक्रीमेंट ऑपरेटर को, तो इस कंडीशन में ये इसे ऐसा मानेगा या फिर ये इसे ऐसा मानेगा। इस रूल को क्या करना हमें यहाँ पर समझना है, ठीक है। इतना क्लियर है फंडा, अब ध्यान से समझिएगा इस चीज को। तो देखो जो आपका ये एग्जाम्पल है यहाँ पर, जब भी आप क्या करते हो इंक्रीमेंट डिक्रीमेंट ऑपरेटर का यूज करते हो तो वो हमेशा हायर प्रीसिडेंस किसका देने वाला है यहाँ पर, पोस्ट इंक्रीमेंट डिक्रीमेंट ऑपरेटर का। किसका देने वाला है हमेशा higher precedence, post increment decrement operator का। इसका रूल आपको क्या रखना है यहाँ पर याद रखना है। आ, समझाने का मतलब ये है यहाँ पर कि यदि आपने इस एक्सप्रेशन को यूज करा तो इस एक्सप्रेशन को इंटरनली वो कैसा मान लेगा, देखो आपका प्रोग्राम ऐसा है और इस एक्सप्रेशन को इंटरनली वो कैसा मान लेगा यहाँ पर, कुछ पोस्ट, हायर प्रीसिडेंस किसका है, पोस्ट का है ना, तो वो क्या मान लेगा उसको पोस्ट के फॉर्मेट में कुछ ऐसा मानने वाला है और फिर क्या करने वाला है उसको इंटरनली सॉल्व करने वाला है। तो यदि हम इसे ऐसा कर कर क्या करते हैं, सॉल्व करते हैं यहाँ पर, तो ठीक है, देखते हैं इसका आउटपुट क्या आना चाहिए। देखो हाँ, अब जो अपना रूल निकला, हायर प्रीसिडेंस इसका रहेगा पोस्ट का, फिर किसका रहेगा प्री का, इंक्रीमेंट डिक्रीमेंट, फिर किसका रहेगा अरिथमेटिक का, और अरिथमेटिक में पहले इसका मल्टीप्लाई डिवाइड और मॉडुलस का, फिर प्लस और माइनस का। तो यदि हम इसे सॉल्व करते हैं इस तरह से, तो इस प्रोग्राम का आउटपुट आपने लिखा यहाँ पर x equal to five, post increment है तो कितना होने वाला फाइव का फाइव, असाइन होने के बाद कितना हो गया, इंक्रीमेंट होकर कितना हो गया सिक्स। इतना क्लियर है। अब सिक्स का सिक्स यहाँ पर असाइन होगा, सिक्स असाइन होने के बाद फिर कितना हो गया वो वहां पर वो फाइव, और फाइव का फाइव क्या हो गया यहाँ पर ये असाइन हो गया। तो इसको आप जैसे ही क्या करते हैं यहाँ पर सॉल्व करते हैं तो आउटपुट कितना आ रहा है आपके यहाँ पर सिक्स आ रहा है, और एक्स की वैल्यू कितनी आ रही है आपकी यहाँ पर फाइव। मतलब ये हुआ कि x इक्वल टू फाइव, देखो ये x निकल चुका है आपका फाइनल है ना, और y की वैल्यू कितनी आ रही है आपके यहाँ पर सिक्स आना चाहिए। तो चलो ठीक है, इस प्रोग्राम को हम कंपाइल और रन करके क्या करते हैं, चेक करते हैं कि यार जो हमने आउटपुट निकाला है वही आ रहा है या फिर नहीं आ रहा है। तो एग्जाम्पल नंबर सिक्स को आपने क्या करा यहाँ पर कंपाइल करा, और एग्जाम्पल नंबर सिक्स को आपने क्या करा यहाँ पर रन करा। तो इस कंडीशन में आउटपुट बिल्कुल x की वैल्यू कितनी है आपके यहाँ पर फाइव, और y की वैल्यू आपकी कितनी आई यहाँ पर? सिक्स आकर डिस्प्ले हो रही है, जो कि हमने क्या करा है यहाँ पर निकाला है y इक्वल टू सिक्स और x इक्वल टू फाइव। तो ये फंडा आपको याद रखना है कि यदि इंक्रीमेंट डिक्रीमेंट की बात होती है तो हायर प्रेसिडेंस किसका रहने वाला, पोस्ट का, फिर उसके बाद प्री का, और यदि सारे एक साथ मिक्स होते हैं तो पहले ये सॉल्व होगा, फिर ये सॉल्व होगा, फिर ये और फिर ये, ठीक है। अच्छा, एक काम करते हैं, हम अगले एग्जाम्पल की ओर चलते हैं, एग्जाम्पल नंबर सेवन। और जो आपका एग्जाम्पल नंबर सेवन है, इस एग्जाम्पल में हमने क्या करा कि यार सपोज इससे हम यहाँ से हटाते हैं और इसका कमेंट हम यहाँ से हटाते हैं कि यार सपोज आपने यहाँ पर क्या कर दिया, माइनस कर दिया, और यहाँ पर कर दिया आपने सपोज मॉडुलस, और यहाँ पर कर दिया सपोज आपने मल्टीप्लाई। तो यार इस कंडीशन में यहाँ पर x और y की वैल्यू क्या आना चाहिए, ये क्या करना है आपको निकालना है, ठीक है। तो इसी एग्जाम्पल के साथ हम नेक्स्ट लेक्चर में मिलते हैं, ठीक है। तब तक के लिए ओके बाय।